कौफी पर कुरुक्षेत्र शो में महमानों द्वारा व्यक्त की गई राय और कॉमेंट्स उनके निजी विचार हैं महमानों की राय को इंडिया टीवी या शो के होस्ट की राय न मानी जाए इंडिया टीवी का मकसद किसी भी व्यक्ति या वर्क की भावना को ठेस पहुचाना नहीं है भलकी जो ये शाही मस्जिद है ये कब से है क्या इसके अंदर वो प्राचीन भगमान कालकी का वो मंदिर स्थापित था उसे तोड़कल के मस्जिद बनाई गई अचानक की मुकद्बा कहां से आगया ये भी आप बात अक्सर सुनते होंगे और कितनी मस्जिदों के अंदर और दरगाहों के अंदर जाकर कि मंदिर ढूंडे जाएंगे और मालीजे कहीं साक्ष मिल भी गया उसका तो उससे हासिल क्या होगा आप उस जगे को हटा तो देंगे नहीं मस्जिद को कहीं मस्जिद को भटा करके मंदिर तो बना नहीं देंगे फिर इस सबका उदिश्य क्या है बहुत सारे सवाल ऐसे पूशे जाते हैं और अब तो जैसा दंगा संभल में हुआ उसके बाद से बहुत सारे नेताओं ने भी कहना शुरूब कि देश को किस ओर जाना चाहते हैं हमारे लोग ये जो संग से बीजे पी से जुड़े हुए जो लोग हैं ये ऐसी अदालतों के अंदर या चिकाएं लगाए जा रहे हैं देश के अंदर खून खराबा हो जाएगा कोई काता है ग्रेय अद्ध हो जाएगा तर आज़ा है वह राम मंदिर से ले करके उप ग्यान वापी मस्जिद वाला मामला हूआ या वह शी-क्रिशन-जन-भूमी साथ लेकर के आएं, परदू सर क्या है इसके उपर लिखा हुआ है, हिंदू टेंपल्स, what happened to them, the Islamic evidence, क्या हुआ भारत के मंदिरों का, और बाकी तो वो इसके एक्सपर्ट हैं, वो बताएंगे, लेकिन आम तोर पर एक बात कही जाती है, आप अगर इतिहासकानों से पूछें, वो उल्टा एक counter सवाल पूछते हैं, ऐसा क्यूं है कि पूरे उत्तर भारत के अंदर आपको कोई बड़ा मंदिर दिखाई नहीं देता, पुराना बना हुआ कोई भव्य विशाल मंदिर कहीं दिखाई देता हो तो बताएं, पर राम जी का मंदिर नहीं था, शंकर जी का मं मंदर विहीन कर दी गई ये पूरी भूमी और किसने की, ये सारी बातें पूछी जाते हैं, आप प्रड़ादक्शन में जाए तो आपको बड़े-बड़े मंदिर दिखाई देता, नौर्थ में क्यों नहीं दिखाई देते, क्योंकि उत्तर भारत ने धिला है उन आकरमनों और बड़े विशाल मंदिर थे और वो तोड़ करके मस्जिदें बनाई गई है, संभल का हमें मालूम नहीं था, या वाके विवाद बहुत पुराना है या अभी शुरूबा कुछ वक्त पहले देखे वास्तों में इतियास के बारे मैं नहीं बताऊंगा तो बहुत बड़ी इतियास भी द्याव एठे हुए है, और उनके आगे मां कुछ भी नहीं हूँ, मुझे इतियास को तर गया नहीं है परंतु दुर्भाग इस देश का है, इन्डिपेंडेंस के बाद स्याज तक सही त्यास शिपा दिया गया और लोग को मालू नहीं पड़ा और नार्थ इंडिया में खास तोर से जिर्जदंग से इस्लामिक आकपन हुआ था, इन मास मंदिर पर मंदिर तोड़े गए और लोग गुलामी की आज भी, जो मुस्लिम हैं, उनके आगे नत बस तक है उनको लगता है कि यह अमाने उप्परान थैं। वो गुलामी की आज तक गई एनुह है। जो लोग मन्दिर का विरोध करते हैं इसलिए नहीं करते इसलाम को लाई करते हैं इसलिए करते हैं डरे हुए है कि आफ कई वह प्रतार ना तार ना जो इसलामिक काल में हुआ था उफिर नसुरू हो जाये कई मुस्लिवों दंगा न करें तो इस तरह ऐसा होगा को जर्जिया कर लगा सब आपर अत्याचार वा लो मार गए इन मास बंदिर कितने मंदिर तोड़े गए अनगिनत मेरे पार पूरी लिस्ट है और काफी लिस्ट मैंने कठा की है वो मैं भी नाम नहीं पता हूंगा पर का इन मंदिरों को तोड़ कर मस्जिद बनाए गई है उनको एक एक को मुझे लेना है और लेने का मतलब यह नहीं है हम इन लों तर नहीं है किस सड़क पर आ जाएं केवल कानूं के जिए लिए अब सवार यह आता है कि आप कोड़ में गए कोड़ मुकदमत आगिल करेंगे त कितने इसे मंदिरों की सुची आपके पास जितने गिराएं गए हैं मुझको सबूत सब को तो नहीं मिलेगा इस परस्टूप से पर जिनके सबूत मिल गए हैं उनको चोड़ने सवाल नहीं आता है उस तरह से जैसे आप मान लीजे आज आज आप कहीं जाएं बहुत पंजा आप से आप से पंजाब में उनको मालूम पड़े कि मकान पर कभजा फाला जगा हो गया यह मारा मकान था क्या उस मकान को देखके बाप जाए मकान सोचके आपको दिल में कुछ आएगा नहीं जो हम देखते हैं तो यह मंदिर था और नीचे आज मूर्ती है और आप उपर आप उपर देखके नमाज परड़े है और कभजा क्यों हो तो वह चीज अंतरात्मा को चीर तेता है मेरा नहीं को मेरी बाउना नहीं है हिंदुस्तान के आम हिंदु जनता के बाउना चिपी हुई और में वा संधेश आ रहे हैं कि आप आगे बढ़ी हम आपके साथ हैं जन मैं जानते हुए कि इतने इतने पपाचार अताया हुए है काग जो मौजूद है उसको मैं छोड़ कि चला जाओं तो कि बस यह हुआ कि मैंने लालस मुझे डर बसा काम नहीं किया इसलिए नहीं किया कि मैरा लाब हो जाए मेरे जान बच जाए या मुझे मैं कवा खालू हूँ आप कह रहें कि आप लड़ते रहेंगे और जहां जहां भी आपको पता चलेगा मंदिर था उसे तोड़ा किया है वह आप रिक्लीम करेंगे यह मेरा प्रण है और प्रण को पूरा करकर रहूंगा और एक-एक मंदिर को जो मुझे मानू पर जाएगा बीना डर एक काम करूं इसके परवान ही है यह भी कहा जाता है कि बही जैसे संभल का उधारन ले देता है मानिजा आपने यहां पर मांग करी कि भाई यहां जाच की जाए हो गया सर्वे का देश भी हो गया सर्वे बी यह कह दे कि हांसा मंदिर था यहां पर पहले अचा मंदिर तोड़कर मस्जिद बिनाएंगा यह मान लें सर्वे कह देता है उसके बाद क्या मंदिर थोड़ी मस्जिद हड़ जाएगा देखे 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 बताओं दुन्या में कोई इंपासिबल नहीं होती है और अगर आप इस चीश को माल लें तो लड़ते नहीं एक जमाने मेरे माँ पिता जी बताते थे कि उनके पिता जी गहते थे ते उसमें रिंग थे कि यह लड़के पागर लोग है क्या अंग्रेश का भी यहां से जाएंगे क्यो लड़ रहें बेका स्वकुम्रा कर रहें त देखिए मुबाताई हो अंग्रेश गए तो आवे के हिंदू वेव चली है और एक चीश बता दूँ पिसी देश का शासन वहां के लोगों चलता है अगर यहां जनता चाह लेगी क्या मंदिर वापस जाहिए तो वापस मिलेगा इसको रोक नी पाएगा कितने ऐसे जगों के बारे में आप जानते हैं मैं आज आपको लिश्ट नहीं दे सकता हूं मैं इतनी बात कह रहा हूं कि जिनका मुझे पोगता सबूत मिल जाएगा इमान तारी से और मैं संतिश चुचा हूंगा इंदे नेम आफ गाड बगवान के नाम पर किया यह सही ब कर दो यह कारन है कि उनका मालू है यह सुलीच उनका मालू एडवोकेट च मिल सर्वेस और आगे मामला ना बड़े कल को अर्साइज जाच हो गई तो नीचे सच्चा ही सबुना जाएगी तो चातिर को आज दबातो हर मुस्लिम चानते सच्च्च्च्च्छ्य क्या हैं आज अब संभल के बारे में थोड़ी सी और हम लोग डीटेल में बात करेंगे जो अभी बातें क्योंकि विवाद पब्लिक की नजरों में नया लग रहा है लेकिन ये तो पुरानों में लिखा इसकंद पुरान में कहा जाता है कि विवरन है ये बताया कोई कहता है कि एक थार पैतिस एसकंद पुरान में भी पूरा सो में सर्मादो के नाम से जगह थी और पुरानों में वेदों में इसका जिक्त पुरानी जगह है लिखे जाती थी हरियर मंदिर के नाम से जगह फेमस थी और यह कि अतार यह कि आतार दसवा कल के अतार यहां होना है तो बाबर ने उनके आदेश पर हिंदू बेग उसका कुछ सिनापती था और दूसरी दूसरी जो सबसे बड़ी एविडेस वाक बता रहा हूं आइन अकबरी आपती इत्यास कान आप जाता है चाह बताएंगे आइन अकबरी पंद्रह सो अश्य नभय के बीच किये अबुल फजल किये अगपर जमाने किये बालूम 2 पेज 285 पर लिखा हुआ है कि यह जगह वो है जहां हिंदू पूजा करते हैं और यहां कल की आउतार च 275 की Si की रिपोर्ट हैं है साफ साफ लिखा हुआ है किया कया है पूरी रिपोर्ट है तो इक दम प्रशूर मातरा में सब कुछ मौशूद है वो उनस सब का जिकर करते हैं जिस Si की रिपोर्ट की बात की जारी है 1894 से 796 के बीच में कारलाइल नाम के अगरे जफ़सर थे उन पूरी खरीदी जा सकती है जो गज़िटियर की है उसके पन्ने क्या कहते हैं ये इसका एक पन्नह है उसमें संभल के बारे में बताया गया है है आज का इसी साल दोहजार चौबीस का यूपी सरकार के इस डॉक्यूमेंट में बताया जा रहा है कि महां पर मंदिर है इंपॉटेंट ही जानना है कि अभी इसमें यूपी सरकार जो है वो पार्टी नहीं है इस पूरे मुकदमे के अंदर लेकिन अगर बना करेंगे उसे पूछा जाएगा आप बता ही आपके रिकॉर्ड में क्या आता है मैं बता दूँ नहीं पर इसके पीछे फिर लॉजिक देना पड़ेगा कि ये विवाद उठा है ये बात उठी ये तब से नहीं है ये पता नहीं कितने सालों से है सालों मतलब शतादियों से है तो इसलिए ये कोई नई बात नहीं है देखिए आपने एक सवाल पुछा कि क्या करेंगे अगर पता चल जाएगा तो कोई भी बड़ी तरास्दी होती ह तो उसका जगाव होता है उसका मरहम तब लगता है जब उसका क्लोजर होता है क्लोजर कैसे होता है बदला लेके नहीं जिसने गलती की है वो माने कि हमने गलती की माफी मागे यहां से शुरुआत होती है क्लोसर की मसलिम आकरांता मुगल आकरांता जो आए उन्होंने जो किया कि कि मुह Muslim की बात कर रहा हूं मैं Archaeologist उन्होंने कहा कि जो आकरमन कारियों ने किया उसके लिए मैं माफी मांगता हूं और अपने जीवन का उद्देश मैंने बना लिया है कि ऐसे मंदिरों का जिर्नोधार करने का तो ये देश का बाकी मुसल्मान क्यों नहीं सो सकता है इस तरह से क्यों कि मुम्मद कोई मुसल्मान मानना बंद कर दिया है मुसल्मानों ने इतिहासकार हैं। उन्हीं के डॉक्यूमेंट देख लीजिए। पहले उसी के अधार पर तैय कर लीजिए कि वो कहां कहां मंदिर मानते थे। दूसरी बात आप दुनिया भर का उधारण उठा कर देखिए। ये हम जो कर रहे हैं ये हम अपनी कल्चरल हेरिटेज को रीकलेम क कर रहे हैं। हम किसी की जगे पर कबजा नहीं कर रहे हैं। ये हमारी थी जो हमसे जबरन चीन ली गई। हत्या करके और तरह के अत्याचार करके हमसे चीन ली गई क्योंकि हम कमजोर थे। आज हम मजबूत किसलिए हैं। कानून हमारे साथ है। सम्मिधान हमारे साथ है। वो हमारी ताक्त. आप कहरें मस्जिद हटवानी नहीं है बस यह मनवाना है कि हम अंदिर था और तुम्हें दोनों चीज़ें हैं एक तो मनवाना है जिसका सबूत नहीं है. सबूत नहीं है यह मतलब यह तो मानना ही पड़ेगा कि ऐसा हुआ पहले तो मानने से ही मना करते हैं भाई आप राम जन भूमी को पांस सारे पांस साल नहीं माना वहां सचाई क्या थी दूसरी बात आपने कहा कि यह कहा जाता कुन कराबा हो जाएगा अभी महभूबा मुफ्तिक आपने भयान कूट किया तो तीन सो सब्तर पर उन्रों ने क्या कहा था यह पुलिटिकल विल से हुटा एक बार हटाना था सर यह तो लिस्का बतानी रहें कि कहां पर होगा ने ने जहां पर और शही बात करें यहां सबूब नहीं कहरें कि हम सबूब उठेंगे हैं ना यह हमारी है अगर सुबुत मिलेगा अवर सुबुत किसी का इतिहास का, साहित्यका, आर्कियलोजी का इस सब scientific basis पर अगर उसका प्रमाण मिलता है तो क्लेम किया जायगा और किया जाना चाहिए और political will होना चाहिए जो भी सरकार हो उसको implement कराने का आप किताब लेकर आये तो कोई विशेश बात होगी जो आप बताना चारे होंगे। इसलिए सताब्दियों तक हिंदू की चेतना में एक बहुत बड़े तीर्थ के रूप में संभल बना रहा है। पूजा अर्चना करते रहे। एक जो अभी उलेक कर रहे थे हैं जैन जी, 68 तीर्थों का संभल के अंदर और 19 कूपों का जिसके पवित्र जल से जलान करते थे हम, ये हम तीर्थ के रूप में उसकी मानिता बने रही। अब आएए कि इसलामिक स्रोथ क्या कहते हैं। इसलामिक स्रोथ नाम मा का उलेक किया। धावर नामा बावर नाम मा ने खुद लिखा है। जो चुक्धे बाबरी के रूप में उसका अनुबाद हुआ। और अंग्रेजी में कई बार अनुबाद हुआ। वो A.S. Beverage एक है उनके अनुबाद को हम पढ़ते हैं उसमें जाईए आप A.S. Beverage ने 687 नंबर प्रिस्ट पे ये बात लिखी होई है कि उसमें बाबर के हवाले से कि वो बता रहे हैं कि मीर हिंदू बेग नाम के उनके सिपाहसालार ने उनके आदेश पर बाबर के आदेश प गया बाबरी मस्जिद नाम कि इसको साही जामा मस्जिद कहा जाने लगा बाबरी मस्जिद ये बाबर रामा में मिलता है उसके ठीक बाद आईने अकबरी का जिक्र कि मीर हिंदू बेग जो बाबर का सिपाहसालार था उसने वहां मंदिर को ट्रांसफार्म करके मंदिर को रूपान तरिक करके वहां मस्जिद बनाया अब आये तीसरी बात जिस रिपोर्ट का भी अब जिक्र कर रहे थे कनिंगम जब आर्कियोलजिकल सर्वे आफ इंडिया के भारती पुरा तत्सव सर्विक्षों के डीजी थे डारेक्टर जनरल थे तो एक बड़े युवा आर्कियोलजिस्ट थे मैं खूब पढ़ता हूं उनकी रिपोर्ट्स को एसेल कारलाइल ने दो सत्रों में 1874-75 और 75-76 में पूरे मध्य दवाब का गंगा जमुना का जो दवाब है और गोरखपुर का सर्वे किया और उनकी जो सर्वे रिपोर्ट 1889 में 1879 में बहुत लोग उसको 1875 बार-बार कह रहे हैं बेसिकली 1889 की रिपोर्ट है 1879 में एसाई कोलकटा ने उसको पब्लिस की बहुत कॉम्प्रेहंसिव रिपोर्ट है मैं उससे ठीक से गुजरा हूं उस रिपोर्ट से उसके प्रिष्ट संख्या 25-26 पे जा ये संभल के सर्वे का वो जिक्र कर रहे हैं जब पूरे मध्य दव मन्दिर है तो मेरे जिग्याससा जगी व कह रहे है कि उसके बाद लेटररी सोर्सी का भी लेख कर रहें लेकिन जो तीन बहोत महत्यूण habían बता रहे हैं वो के जब मैने उसका सर्वे किया तो जो उसके पिलर्स थे पिलर्स को एक खास तरह का प्लास्टार टूटा हुआ है उसके अंदर जो हिस्सा दिखाई दे रहा था फिलर्स में वो बिल्कुल ग्रेट सैंड स्टून जो लाल बलुआ पत्थर है जिससे हिंदू मन दिरों के स्थम्भ बनते हैं थीक वही था तो बहुते बक्रेश कास्ञ पनुद्रों के स्थम्भ है वो कहते हैं कि वो राजपूत अर्किटेक्चर है पूरी तरह से तो मुझे बताया गया कि इसका निर्मार प्रतिवीराज चोहान के समय हुआ था तीसरी बात वो कलस का जिक्र करते हैं और इस तरह के नारियल का जिक्र करते हैं कि यह इस तरह के जो निशान हैं वो बता रहे ह हिंदु और जो बहुत महत्वन बाद शॉरब जी वह एक पर्सियन इंस्क्रिप्शन मुझे मिला रेकिन एक पर्सियन इंस्क्रिप्शन को डेटेल कह रहे हैं उस पर 25 पेश पर पढ़िएगा तो आपको दिखाई देगा को कहते हैं जब मैंने उसको किसी परसियन जानने कि इसका निर्माण बाबर के एक सिपाहसालार मीर हिंदू बेग ने बाबर के आदेश पे किया लेकिन कम्प्लीट होते होते उतना समय उसको लगा होगा तो उस समय जाके वह कम्प्लीट हो रहा है अब इतने सारे प्रमाड और यह उस प्रेमिसेस के अंदर से मिल रहा है यह इसको पढ़ना जरूर चाहिए अंग्रीजी में है मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं कर यह बहुत इसमें चौकाने वाली बातियों होने कही है A.C.L. कारलाइन जो की अफसर्थ है आर्केलोजिकल सर्वे उफ इडिया में अथारा सो चाहतर से अथारा सो चहतर के बीच जो उन्होंने पाया वहां जाकर मजिद के अंदर उसका विवरान करें सरजरा सुनिये गाँ The Mohammedans ascribe the erection of the building to the time of the emperor Babar and point to an inscription inside the masjid which certainly contains the name of Babar but which the Hindus assert to be a forgery of later date At or on the back of this slab they say that there is a that there is the several Hindu inscriptions belonging to the temple Several Muslims of Sambhal confessed to me that the inscription containing Babar's name was a forgery and that the Mohammedans did not get possession of the building until about the time of the mutiny Mutiny जब हो केरें तो अठारा सो सत्तावन की mutiny Mutiny तक उनके पास possession नहीं था उस इमारत का और लिटल बफोर इट से अंटल बाओ 25 यर्स अगो And that they took possession of the building by force And that there was then a trial about the case in court before the judge of the district And that the Mohammedans gained the case mainly by means of forged inscription And also by all the Mohammedans joining together and bearing false witness against the Hindus who were in the minority Now this is a report that people have confessed to me in front of me that Babar has made the inscription Which is put in the book, this is a forgery and this is a later date It is put in the book and then it is put in the book and then it is put in the book कभी आपने सोचा था आज 90 जमाने में कि या एक बीजेपी गवर्मेंट बन जाए कि इतनी मोधी जाए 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 कि पाकिसान सोचा था आपने कभी कोई बात नामकित कुछ नहीं होती है कि अगर हम साबित साबित हो जाए माली जैसे भाफ़ेक्ट नापर चालिस एंगर चालिस के ताथ मुस्टिम जब प्रूम कर देता है कि वह प्रपरटी है और वह प्रूमनल जाए आप तो उनको तुछ कर रहे हैं कि जब चाए पास है मैं यह बात नहीं कर रहा हूं वह प्रापार्टी के दाम पर आठ बंद का, मकान क्लेंग कर सकते हैं उनके लिएकों नहीं है तो नपुन सकता की बात नहीं है गलती माफ होती है अपराद माफ नहीं होता है गलती माफ होती है गलती कंडोन होती है गलती नहीं थी अपराद माफ होती है अब उसमान क्या करें एसी सारी जगों पर खुद छोड़ दे मान ले और छोड़ दे मुझे आप उटलाइच क्यों कर रहे हैं हम यह तो नहीं कह रहे हैं आप उजे बिड़ दिजे इंगे प्रैस कुट कीजे तो हम अकार पड़े रहेंगे पाप दादा गलती गर गए फुर दे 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 जे पर यह कहिए कि नहीं अगर ओम जी ने मांगा मकान प्रदीब जी ने मांगा निकल आया उनर तो हम तो मार देंगे भाई दंगा हो जागा लाइन आडर से जगरा पुझाएगी तो इसका मतलब यह हुआ कि हाँ गुंगा गर्दी करोगे और काईम प्रहात में लोगे और सारजी ने कि उसे बोल रहा है भाई हम अदालत के सामने गिर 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 आएंगे नहीं हम सड़क पर आकर लेंगे बड़ी बैयावेश दिती है बहुत बैयावेश दिती है कि को आदम यह कहे तो दूसरा वो जो आपका क्लीसे जो वर्षिप आक्ट का सब लोग हवाला दे रहे है वह कानून किस लिए है फिर देखे प्लेसा वर्षिप आक्ट जो है इमिस नोमर है इस पर काशी मत्रासाब में उड़ चुका दोनों कोट से खारी जो चुका सुप्रीमों आदा प्रेंडिंग है और प्लेसा वर्षिप आप्लाई करता है ने करता है कोट देखे कि सर्भ गुम्मेबाजी तो नहीं होगी इस तरभ तो नहीं देखा जाएगा उसको पनिश कीजिए ठीक है मुकम्मादार कर दीजे कर दीजे को पनिश कीजिए क्यों नहीं उसके किलाफ काम किया है तो भी तो कोट जाना पड़ेगा आपको और मुझे कुछ कहा है मैं के बीचे बोल लिया था अधिकार चेस्टा साहिद कर रहा था आप जैसे अभी भावक के होते हैं असल मैं आपने कहा ना बार बार आप पूछ रहे थे और मुझे पता नहीं मैं जिस तरह का सब्बान करता हूँ अरसंकर जी का कि क्यो संख्या बताने से वो बेचा कर रहा है भी अठारे सो का दिकर तो ये किताब लाने के पीछे मुझे मुझे मौनलूम हाईब का आप संख्या पूछने वाले हैं इतारे सो का दिकर ये किताब सीता राम गोयल जी और अरुना व्हारी जी ने 1991 में लिखी थे अरुण शोरी जी भी थे साथ में जी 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 और ये एक एखार आट सो मंदिरों की बात कर रहे हैं आजाद भारत में बैन होने वाली कुछ चुनिंदा किताबों में ये किताब है सहेद बहुत कम किताब में बैन हुई है उत्तर प्रदेश सरकार ने इसको 1991-92 में बैन किया था जब मैं 1991 में किताब आई थी उसी समय बावरी का मामला चल रहा था ये किताब बैन हुई थी और इसमें 1800 हिंदू मंदिरों और धर्मस्तलों का जिक्र उन्होंने किया है पूरे प्रमान के साथ किया है प्राइमरी सोर्सेस के साथ किया है आर्केजिकल और अर्केट्रेक्शनल सोर्सेस के साथ किया है बिलकुल कि कैसे उनको धुस्त किया गया कैसे उनको तोड़ा गया दो वाल्यूम है मैं एक ही वाल्यूम अभी आपको दिखा रहा हूं और इसमें 1800 का तो जिक्र है बहुत साही लोग 30,000 भी कहते हैं लेकिन जो असली बात है सुरब जी उस पर लिखा हुए कोई भी यातरी जाता है तो उसको दिखाई देता है वहां आगे कि 27 हिंदू और जैन मंदिरों को तोड़कर यहां पर इस मस्जिद का इस मजिसर का निर्मार किया गया यही लगवादों आप वहां भी सपस्ट सारे सोर्से चीक चीक के चिल हम कह रहे हैं कि यह हिंदू की आस्था जो बहु संख्यक जनता थी यहां की उसकी आस्था पर कुठारा घात हुआ हमारे जो धर्म और हमारी स्वध्धा के केंडर थे उन पर कुठारा घात हुआ और 800 साल लगातार हुआ आज हम अगर उसको केवल रिक्लेम कर रहे हैं हिस् और खासकर सुरू के 200 साल दोनों ही सल्तनत काल में भी महितिहास के क्विद्दैर्थी के रूप में बहुत मैनूटली जब इसको अफ़जर करता हूँ तो मुझे दिखाई देता है आप देखे सरकी सुल्तानों ने क्या किया सतर किलो मीटर दूर जब मस्जिदें बनाई उन्होंने आके जौनपूर में तो मंदिर तोड़ रहा है जाके बनारस में और वहां से वहां के पूरे पूरे स्ट्रक्चर को ले आके एज़टिज उस मस्जिद में लगा रहा है पचास जगहों पे तो मैं भी तुरंट बता सकता हूँ आपको आपका समय लाओ नहीं करता है इतना कम समय हमने इस कारिकरम के लिए रखा हुआ है अधरवाइस मैं पचास तो एकदम एक क्रम से बता सकता हुआ हूँ अब सार जैसे अब यह अजमेर वाला मामला आगया अजमेर दरगाह वाला बहुत से लोग इसको एक फिर्वलस केस कह रहा है मैं आज की से बात कर रहा था तो वहें वो भी इधर राइट विंग में चारदा रहा के लेकिन उनों ने भी कहा कि हमने तो नहीं सुना यह वी ब आप अजमेर वाले से भी कन्विंचन है और सही बात है अजमेर में मंदिर है अब नहीं है तो थापित हो जाएगा इसमें इतना भवाल में चाहने का जूरत है पुष्कर में मस्जिद मजार कहां से आएगी भाई आज उस स्थान को उस मजार के नाम से दरगा के नाम से जाना जाता है पुष्कर ब्रमाजी का मंदिर कितने मंदिर हैं देश में या दुनिया में कह लीजिए ब्रमाजी के उस शहर को हम उसकी पहचान जो है उस दरगा से है तो बात यह नहीं है कि कहां मंदिर था कहां नही था, वो तो मुद्दा है ही. बात ये है कि हमारी कल्चर को, हमारे डिलिजिन को, हमारी आस्था को किस तरह से कुचलने का काम किया गया? हम ये कह रहे हैं कि आए. तो बताने का काम, ओम जी जेसे इतिहासकारों का है ना, उनके किताबे लिखें हैं, अभी अदालत के फैसल लिखे हैं. कि हमने मन मार कर जो है, मान लिए अदालत का फैसला. अब आसांक है. इमामने जमा मस्जिद में जो खुद्बा किया है, उसमें उन्होंने कहा है, यह राम मंदर का केस, पहला केस है, जिसमें अदालतों ने मैजॉरिटी की भावनाओं के लिए एक फैसला भी दिया, सबूतों के खिलाफ जाकर गया, मैं जादा नहीं जानता है, लेकिन राम जनभुमी विवाद को भी बातचीत के जरीए आपसी में हिंदू मुसल्मानों के बीच में, उनके लीडर्स के बीच में सुल जाने की कोशिश हुई थी, कहते हैं उस वक्ट के प्रधानमंतरी ने इस पर काफी इंट्रेस्ट पिलिया था, लेकिन क्या ये बात उस वक्ट कही जाती थी कि अध्या में राम जी का मंदिर, मनारस में शिव जी का मंदिर, और मत्वरा में कृश्न जी का मंदिर, इन तीन मस्जिदों पर विवाद छोड़ने मुसलमान तो फिर और ऐसी बाते नहीं की जाएंगे कि अगर था तो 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 अगर था था तो अगर था तो अगर था था तो अगर था था तो अगर था था तो अगर था था मैं किसी बहुन नहीं हूँ, मैं किसी बहुन नहीं हूँ, मैं दर्ती पर आया हूँ, अपने कर्मों से, जाओंगा अपने कर्मों से, बगवान से मेरी बात होगी अपने कर्मों से, मैं किसी को मानने जाओ, मेरा कर्म कहता है, कि मंदी टूटी है तो वापस देना को दिखा रह रही है कितनी जंदा जो मन मार कर लेती है आप तो इतियास का रहा हूं मार श्रिंगार गोरी का जो गेट है तोड़ के मज़ी बना दी सालों साल हिंदु जंदा जाती है उस गेर को पकड़ के हाथ देशे कर लेती है संभल में यह पढ़ने पढ़ा था यह शलब मनी तर पार्टी जो है विधायक हैं बीजेपी के इन्होंने आज कुछ तस्वीरों के साथ वो इनक्षे जो मैं आपको बता रहा था जो और कुछ तस्वीरें उन्होंने लिखा है कि 2012 से पहले तक हरी मंदिर पर पूजा अर्चना होती थी शादी ब्याह के संसकार भी होते थी इसकी पुरानी तस्वीरें हैं सपा सरकार में संभल के सांसर शफीकूर रह्मान बर्क अब नहीं रहे अब उनके पूजा रुकवा दी गई हरी मंदिर को पूरे तोर पर जामा मस किद में तब्दील कर जा गए, जिस कुएं का आफ-जिक्र कर रहा है ना कुएं का आधा इससा आज भी बाहर से दिखाई देता है, मस्जिद की दिवार के अंदर बाहर जो है दिखाई दिखा इस दा गोल सच्चे बूटर जैसा अब आधा हिससा बताते हैं अंडर कवर कर तो यह मस्जिद इंतजामिया कमेटी का क्या स्टेंडर्स लोग कैसे कभजा ने सकते हैं आपने कानून आपने बिल्कुछ सही चोड़ा यह बहत रहे गई थी उनीस वबीस में अब कोई धन्यवाद देर पूछा तब गया एसाई ने इसका कभजा ले लिया एसाई प्रोटे प्रिसाब बात है और इस तो मैंने अपने सूट में इननूर पढ़ा तो है नहीं बाइस्टर ओवेसी साब ने मिनी पढ़ा ले उड़े प्लेसाई पर लिखा हुआ है कि यह एसाई प्रोटेक्ट मानूमेंट है उस पर यह एक लागू नहीं होगा उसे भी लिखा है और नहीं है अभी तो क्यों यह कि एसाई कब्जा ले और हमको अंदर जाने कि स्रक्शाटारा के साथ से अधिकार दिया जाए अभी क्यों इतने जिम्दा है हमको मतलब प्रेटिशनर्स को आम हिंदू अंदर जा पाइं इसके हम आग गया तो अभी तो साहिल के आस-पास ही थे आपने भी कहा कि एसाई प्रोटेक्टिड मॉनुमेंट्स पर लागू नहीं होगा बूल गई सब मत्रा जो है मत्रा वाला वह भी एसे प्रेटिशनर्स का स्वरूप बदला जा सकता है इसका मतलब नहीं उसमें लिखा है कि रेल्जिस करेक्टर के हिसाब से वाँ पूजा पार या दमाजों भी होगी वो डिटर्मिन होगा उस एक्ट के बारे में भी जस्टिस चंस्चूड का जो फैसला है माई दो हजार बाईस का उसके हिसाब से उस एक्ट के बावजूद ये तै कर सकते करने का अधिकार है कि ये दरसल किस धर्म को बिलोंग करता है इसकी जो ह आइडिटिटी है क्या वह आप प्रोटेक्ट तो तब करेंगे जब ये तै कर लेंगे कि ये मुसलमानों का है हिंदूओं का है क्रिस्टिन्स का है जिसका भी आप मानते हैं तो इसलिए ग्यानवापी का मामला जो खुला इसलिए खुला ना इस लेस अफ वस्षिप आएक् सर्कार का नजरिया हमारा ब्रूआ के हिन्न फिर हमोड़ लेकिन उसको वो दादा गिरी चेहं रहें यह गुंडा गर्दी कि नहीं तुम को अदालत जाओगे तो भी चलाएंगे, हम पथर उफ्सकी पार्मारेंगे 20 slowly सरकार का रुख क्या होना चाहिए? सरकार का जो किसी भी सरकार का होना चाहिए law and honor maintain करने के लिए, कैसे किसी को आप संस्था को व्यक्ति को समूर को कानून व्यवस्था अपने हाथ में लेने दे सकते हैं, फिर तो अराजिक्ता की बात हो गई ना, पुलिस किसलिए फिर थाने बंद कर दीजे, सड़क पर सब कुछ तय होने दीजे, और जितने माफियाओं ने, किसी के मगारू कब जब कर लिया है, ये भी कोई सुर नहीं पाइलोगा, को दाला अंडर भी कर जाएगा, ये विलिक दीजे कारूं में, काँ होना दीजे, तो चाहिए जितने मोर्चे खोल है, उसका डर नहीं, नहीं होना चाहिए, सरकार में अगर विल पावर है, अगर आपको, आपकी नजर उनके वोट पर नहीं है, उसके लिए आप कंप्रमाइज नहीं करते हैं, इसकी नजर तो वोट पर नहीं है, मुसल्मानों के, इसलिए हो रहा है, आपको ये नहीं लगत का पुब्लिक है और फिर आप क्या करेंगे सुप्रिम कोट ने रोक लगा दी तो आपने तो इसको मिशन बनाया हुआ अपना इसका मामले नहीं सुन सकी जवाब है जब दरवाजे बंद हो जाते हैं तो करांथी के रास्ते सुरू होते हैं फिर आप भी सलक प्रोतर नहीं क्य अपने बात बता हूंगा लेकिन मुद्दे नहीं चोड़ने सवाली नहीं आता है जब तो राम नाम सत्य नहीं होगा तब दमुद्दे बहले ही चोड़़गा ये कन्विक्शन आपने कब से आई ये करना ही है मुझे यो यही करना है ये मैं 11 साल की उमर से इसके लिए हैं चैंवैसर हूं मेरे किसी मुसल्मान से विक्शिकत छाइब नहीं है किसी इस्पेत लाइबत रही है अ कि सवाब मेशं ही अंछला कि मतलब हो रोटी परी नहीं होता मुसलिम अपनी जगा इंदू अपनी जगा इसका आधी दूय लावज कहाई है लि technicians लावज कश्म केवल कौम की लड़ाई है इडिलाजिकल है एक एक वोट यो है केके मुहम्मद का फिर कह दे उन्होंने कहा कि अगर इस देश के मुसल्मान आकरांताओं को अपना पूरवज मानना छोड़ दे तो सारी समस्याहल हो जाए आपको ये भी लगता है कि मुसल्मान जानते हकीकत सबहने अगर आप अगीकत नहीं जानेंगे ताव ना उबलेंगे क्यों मेरे घर पे चोरी कसमान रखता हुआ है तो मैं बभाल कर भाया लेख लो वह भी जानते हैं मैं भी जानते हूं सच्चा ही क्या है वो आगे मामना ना पढ़े, इसलिए ही रोग दीजिए, इसलिए ही बाद हुआ है, यह बात और कुछ नहीं है, एक शॉर्ट कुमेंट सर आपकर, बिल्कुल जो बहुत बड़ी बात कह रहे हैं, आपकी मुसल्मान जानते ही हैं, कि उसमें है क्या, अदरवाइस क्यों सड़क पर क्यों उतर रहे हैं, 24 ट्रेक्टर, ट्राली, इंटे कहां से आ जा रहे हैं भाई, फेकने के लिए, और पूरी लायन ओर्डर को, पूरी न्याय विवस्था को क्यों बिगार दे रहे हैं, आपका इस देश के न्याय और कानौन और सम्मिधान पर आपका कोई भरोसा है य परतमान साहब उनके जो दादा जी थे, परतमान सानसत के, उनके समय में यह साई के अधिकारियों को वहां से भगाया गया, साइद अभी मैं नियूस पेपर नहीं देख पाया, लेकिन अगर रिसर्चर के बाहत, यगर उन डेट्स के नियूस पेपर को मैं लगाता हूँ, को भी कुछ रिसर्चर को, खंगाल है तो साइद नियूस पेपर क्लिपिंग्स मिला इस पर, समय मितना है, सच में लग रहा, जादा समय होना चाहिए था, कहा जाता है कि दुनिया में सबसे मजबूत चीज क्या होती है, लोहा, पत्थर, स्टील आ गई तो स्टील, क्या हो स होता है, सार बहुत धन्यवाद आप प्रोग्राम में है, बहुत शुक्रिया जैन साब, पदीजी बहुत शुक्रिया आपका, ओमजी बहुत धन्यवाद आपका